यह कलेक्टिव फेलियर है सहितालिस से लेके आप तब कहीं सारी तर्थारों का क्या बना दिया हमने अगर आप सांसट की नहीं सुन रहे हैं तो जो छोटे आधना संविधा वाले नोकरी से रिकालेग है उसकी कौन सुनेगा सर एक सागुन की टिकी अगर कोई गरीब गाउं में खरीद रहा है न सर तो आडानी अंबानी के बराबर का करदाता है आप उसको कह रहे हो मुफ्ट, मुफ्ट भैक्शिन, मुफ्ट इलाज, मुफ्ट राशन नहीं साब कुछ मुफ्ट नहीं है उसका स्टेक है, इस वेलफेर स्टेक का कमिच्मेंट है उसको आप डिनागरेक मत करें मैं तावे के साथ कहता हूँ, मैं लाखों लोगों की ओर से बोलगा हूँ जो यहां बोलना चाहते हैं अब मेरी बात सुगी आज संसर चल नहीं रही थी कहां अपनी शिकायत ले आते किस से कहते मुझे भाजपा के मित्रों ने कई साथियों ने कॉल किया बधाई दी, मैं उनका भी एतराम करता हूँ और कहता हूँ कि यह भारोसा इस सदन का है कि हम सब को एक साजह माफी नामा उन लोगों के नाम भेजना चाहिए जिनकी लाशे गंगडा में तैर रही थी किसी ने कह दिया ये, किसी ने कह दिया वो सर दूसरी चीज मैंने कई कल सेक्रेटी जनरल साभ से भात करने की कोशिश की बांकी जगव दी किसी दो सत्र के बीच में सर पाचास लोगों की अबिच्वरी आज तक कभी नहीं हुए संसभी एतिहास में राजीब सात्र क्यों मरत भी जाने की इस दुनिया से रहुनात महापात्रा जब मिलते थे गले लगाते थे बोलते थे जह जगनात अचानक रुबो भी है ये पीरा व्यक्तिगत है आकड़ा मैं नहीं कहना चाहता हूँ मेरा आकड़ा तुम्हारा आकड़ा अपनी पीरा में आकड़ा ढूड़िये एक व्यक्तिग नहीं है इस देश में इस सदन में सदन के बाहर उस सदन में जो ये कहे कि उसने किसी जानने वाले को ना कोया हूँ सर पीर आप कह सकता हूँ अक्षिजन के लिए लोग फोन करते थे हम अरे जिन नहीं कर पाते थे लोग समस्ते हैं सांसा बे अक्षिजन पिछा देगा सौ फोन में पूरे दीन में शाम को बैटके देखते थे सक्सेस रेट दो सक्सेस रेट तीन हमको कौन सा आकड़ा कोई बताएगा साथ हमको किसी आकड़े की बात नहीं करनी है हमें देखना है कि जो लोग गए वो जिन्दा दस्तावेट छोड़के गए हैं हमारे फेलियर का मैं आपकी बात नहीं कर रहा है आपके एगा सतर साल में कुछ नहीं हुआ मैं इसमें जाना ही नहीं चाहता ये कलेकिव फेलियर है साहित तालिस से लेके आपके सारी दर्फारों का क्या बना दिया हमने मुझे पता नहीं था कि एसमताल और अक्षिजञन का क्या रिष्टा होता है सर इमांदार इसे कहता हूँ मैं मेडिकल बैग्डराउंस नहीं आता हूँ सिबा से लोगों को दिखता था अक्षिजञन अक्षिजन मैं तो रवाईों के नाम तक शुरू में सर फ्रनंसियेशन चेक किये कि कैसे उचारन करूंगा यहालत है और तब हम आकड़ों की बात कर रहे है तब हम यह बात कर रहे है थैंक यू फलाना साहब चिलाना साहब सर में यहां से निकलता हूँ बहुत बढ़ा बिग्यापन लगा हुआ है मुफ्त बैक्सिन, मुफ्त राशन मुफ्त इलाज सर एक मिनट मैं ने किसी प्लीज, प्लीज, प्लीज मैं किसी दल की और से आज नहीं बोल रहा हूँ मैं तावे के साथ कहता हूँ मैं लाखों लोगों की ओर से बोल रहा हूँ जो यहां बोलना चाते है अब मेरी बात सुझी आज शिकायत नहीं कर रहा हूँ आपसे यह वेलफेर स्टेट है ना एक सागुन की टिकी अगर कोई गरीब गाउं में खरीद रहा है ना सर तो आडानी अम्बानी के बरावर का करदाता है आप उसको कहरे हों मुफट मुफ अधर्याशन मुफट इलाज मुफ़ राशन नहीं साब कुछ मुफट नहीं है उसका स्टेट है इस वेलफेर स्टेट का कमिटमेंट है उसको आप डिनाइगरेट मत करिए डेमोनाइज मत करिए उसे बाना मत बनाईए ये आगरा है मेरा सर मैं इसे पहले की कुछ और बाते कहूं मेरे पास वी वक्त है सर इस कोरोना को मैं भी मानता हूं मेरे कुर्व के बता कुछ कह रहे था ये चैलेंज है हमारे लिए बहुत बड़ी बड़ी बात है नए ने इक कानून की हो रही है राइट तो हेल्ट का एक भात को नहीं करते है हम लोग राइट तो हेल्ट स्वास्ट काधिकार उसमें कोई किंटू परंटू लेकिन परंच नहीं सीधे तोर पे स्वास्त कादिकार Constitutionally Guarantied Right to Life के साथ लिंक करिए किसी अस्पताल की मजाल नहीं होगी कि वो इस खिलवार कर पाए उस Right to Life का करना नहीं चाहता है Right to Work उस पर कांग करिए Population को लेकर कि बहुत बाते हो रही है साथ डिमोग्राफिक और डिमोग्राफर्स को छोड़ दीजिए बरा संसलिस्ट भी ज्यान है लेकिन ये हम कर सकते हैं इस सदन और उस सदन में Right to Life, Right to Work पर इसलेशन लाइए ताकि कोई आपदा आए अभी तो हमारे लिडर अफ हाउस नहीं नहीं बने है उसे मैं कहता जब वो रेल मंत्री थे हॉस्पिटालिस सेक्टर के लोगों को निकाल दिया गया इसी कोरोना काल में मैंने लगाता आवाज उठाई कोई सुनने वाला नहीं है सर कोई नहीं सुन रहा अगर आप सांसट की नहीं सुन रहे हैं तो जो छोटे आधना संविधा वाले नोकडी से निकाले गए उसकी कौन सुनेगा सर एक और हद्भू चीज हुई सी कोरोना के दौरान माने नहीं उसा भापती महद है जब हाकार मचा हुआ था हस्पिटल के लिए आईसी यू बेड्स के लिए दौाईयों के लिए यह हाकार जब मचा हुआ था उस तोर में सर कई चीजें हुई जिसमें से एक जो महत्वन चीज मैं जिसका जिकर करूंगा उस हाकार में सरकारे मैं सिर्फ केंद्र को नहीं कह रहा हूँ कई राजे सरकारे भी नदारत वो देर मैना कैसे बिताया है इस मुलक ने हमारे सदन के कोई लोग बड़े मुश्किल से बच के आए हमें नाम नहीं लूँगा पूरे देश ने वो वक्त कैसे बिताया है नाइट मेयर की तरह लगता है अच्छ डरावना लगता है एक मेरा स्टूडेंट पढ़ाया है वस्ताई तिस साल का हॉस्पिटल का बेट जब तक मैंने अरेंज किया वो दुनिया छोड़के जा चुका थो मैं इसलिए बार बार इसको किये इसलिए ये कह रहा हूँ कि इसमें व्यत्तिगत पिला को ढूँड़ी है तब हम इसका निदान भून पाएंगे मेरी नाओ, तुम्हारी नाओ, मेरा काल, तुम्हारा काल ये तो बहुत कुछ हुआ इस बहुत काल से आपको कुछ हासिल नहीं होगा सर बस एक मिनट और लूँगा जो मैं कहना चाह रहा था सर एक खत मैंने मिर्तातमाओं के नाम लिखा था कुछ कर नहीं पा रहा था बेवसी में एक खत लिखा जो लोग इस दुनिया से चले गए उसमें कुछ, मैंने सलाह दी थी सरसरकार से और ये जो उस बीच में कहा गया कि सरकारें फेलने कि सिस्टम फेल कर गया अरे सही यहाँ किया है बचपन से सुनते थे कि सिस्टम के पीछे व przypadku होता है सिस्टम के पीछे एक संदचना होती है अगर वो सिस्टम फेल किया है जाहे दिल्ली में या किसी काऊं की गलियों में तो वहां कि सरकारें फेल कि जो आम दिनों में हुआ करता है मैं सिорм इतना आपको आपके माध्यूं से कहना चाहता हूँ मैंने एक शिकायत नहीं की सर किसी से दे किसे शिकायत करेंगा आहत हो जगहना चाहता हूँ सवाइं को भी आपको भी क्योंकि अगर गंगा में तैरती लाशे सर जिंदगी में डिगनिटी चाहिए मौत में उसे बड़ी डिगनिटी चाहिए हमने अंडिगनिफाइड डेच को विटनेस किया है और अगर हमने इसको दुरुस्त नहीं किया सर आने वाली सदिया माफ नहीं करेगी आप बड़े बड़े इस्ताहर छप वाओ अख़बारों के चार पन्ने रंग दो फलना थैंक यू फल सर इतिहास को थैंक यू कहने का मौका मिलना चाहिए जाहिन सर अगर मेरी बात से फिर भी किसी को कस्ट पहुचाओ मैं उन्हीं लाखों लोगों की देट बड़े के भी हाप पे आपसे माफी मानता हूं जाहिन